हेलो फ्रेंड्स, ये जो आप खूबसूरत से फ्लावर्स देख रहे हैं पोर्टुलाका के, आज इनके बारे में तो बात हम नहीं करने वाले। आज हम बात करेंगे ये जो आप इसके साथ देख रहे हैं खूबसूरत से पिंक कलर के फ्लावर्स, जो कि Rain Lily है। और गाइस, इसको मैंने लगाया हुआ है अपने टेरेस गार्डन पर। मैंने अपने टेरेस गार्डन को बहुत स्मार्टली प्लान किया है गाइस। यहाँ पर आने के बाद आपको एक लग्जूरियस फील आएगा। अभी क्योंकि मानसून टाइम है और बारिश बहुत ज़्यादा हुई है, जिसकी वजह से जो यहाँ लॉन की घास है वो हल्की सी ब्राउन हो गई है। और जैसे जैसे धूप तेज़ होगी वैसे ही घास भी लश ग्रीन हो जाएगी। और यहाँ मैंने बॉर्डर लाइन पर लगाया हुआ है Rain Lily के प्लांट्स को। तो आप देख सकते हैं कि ये मेरे Rain Lily के फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरती से खिले हुए हैं। और सबसे अच्छी बात है कि ये इसके जो बल्ब्स हैं वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं और रूट बाउंड होने की वजह से ये मिट्टी को भी होल्ड करके रखते हैं। तो साइड से टेरेस पर लीकेज का कोई इशू नहीं होता है और मिट्टी भी नीचे नहीं जाती है। तो ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है Rain Lily को लगाने का, जो मुझे समझ में आया। और बॉर्डर लाइन पर खिले हुए ये खूबसूरत से फ्लावर्स जो मेरे टेरेस गार्डन की शोभा को चार गुना बढ़ा देते हैं। दूसरा, इन बल्ब्स को लगाने का जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है कि ना आपको कटिंग की ज़रूरत होती है, ना ही आपको ग्राफ्टिंग करने की ज़रूरत है। आपके बल्ब्स नीचे मिट्टी में ही मल्टीप्लाई होते रहते हैं और जितने ज़्यादा मल्टीप्लाई होंगे आपका बॉर्डर उतना ही ज़्यादा चौड़ा और बड़ा बनता जाएगा, जो कि एक टाइम के साथ-साथ खूबसूरती को बढ़ाएगा ही। तो Rain Lily के जो प्लांट्स हैं मुझे पर्सनली बहुत पसंद है और इनके साथ किसी भी टाइप की केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग भी अगर कभी हो जाती है, जैसे कि रेनी सीज़न में होता है, तो भी ये बल्ब्स ख़राब नहीं होते। और क्योंकि रेन के ये बरसात के ही प्लांट्स हैं तो इस समय ये पूरे शबाब पर होते हैं और बारिश के बाद जैसे ही कुछ घंटों की धूप आती है बहुत सारे नए-नए फ्लावर्स खिल करके आते हैं। मैंने जब इन बल्ब्स को लगाया था तो हर छः इंच की दूरी पर मैंने दो बल्ब लगाए थे और अभी फ्लावरिंग से ही समझ में आ रहा है कि नीचे बल्ब्स की संख्या भी काफ़ी बढ़ चुकी है। और जब भी हम इन्हें अलग करना चाहें तो बस बाहर निकाला और बल्ब्स को अलग-अलग करके हम अपने मन चाहे तरीके से इन्हें लगा सकते हैं।
और ऐसा भी नहीं है गाइस कि इसमें सिर्फ रेनी सीज़न में ही फ्लावरिंग होती है। इस साल में जब भी मौसम चेंज होता है, सर्दी से गर्मी या गर्मी के गर्मी के बाद जब सर्दी आती है, तो जब बीच वाला जो प्लेजेंट सा समय रहता है, उसमें भी इसमें आप देखेंगे कि अपने आप फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। तो बहुत ही अच्छा है Rain Lily को लगाना और ऐसे प्लांट्स जो कि किसी भी टाइप की देखभाल की जिनको आवश्यकता नहीं होती। कैसा लगा आपको ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.